प्रदेश के दार जीले के तामनोद नगर में बावडी मौलेस्टित नर्मदेश्वर महादेव मंदीर में श्यूलिंग के उपर बंदा हुआ जल से भरा कलश अचानक से तेजगती से खुनना लगा इस नजारे को देखने के लिए लोगों की फिर्द जमा हो गई दरसल आज सूरी गरण हैं और सूतक से पहले पुजारी लश्वन जीदवारा रात तीन बजे पुजा अरचना के बाद मंदीर के पट बंद कर दिये गए थे लेकिन प्रति दिन दर्शन करने वाले भाग के मंदीर पहुंचे और पट बंद होने से शिकर के दर्शन किये कुछ भक्तों की नजर भगवान के मंदीर मजाली से गर्ब घ्रह में पड़ी तो शूलिंग के ओपर लगा जल से बरा कलेश को मराता अब ये वीडियो सोचल मीडिया पर सेरी से वायरल हो रहा है